अपने घर से जल्ले कर जब जाओगे तो घर का वास्तु दोश, घर का पित्र दोश और घर का कालसर्प दोश तीनों उस लोटे के माध्यम से जाएगा और शिव को समर्खित आज फिर निवेदन करूंगा इस नेपाल देश की पावन धरा से दोलेश्वर महादेव की कथा मे निवेदन करना चाओंगा जो बेटा बेटी नोकरी के लिए अपलाई कर रहा है जो बेटा बेटी चाहे सरकारी नोकरी हो प्राइवेट नोकरी हो सर्विस के लिए अपलाई कर रहा है उन बेटा बेटियों से निवेदन है दुरवा शिवजी को समर्पित करकर केवल पिना ही थी उसमें बहुत सारी लगी थी बढ़ी है यहां बताना है दुर्वा जो बेटा बेटी सर्विस के लिए अप्लाई करें तुम मेहनाथ करो पढ़ाई करो खूप पड़ो खूप तयारी करो अच्छे से तयारी करो जितनी मेहनत तुम है पूर्व में करी उससे दुगनी मेहनत तुम करो उस नोकरी को पाने को और साथ में जब एक्जाम के लिए जाओ कहीं इंटर्व्यू देने के लिए जाओ दुर्वा शिवजी को इस दुर्वा का जो डंडी का मुख है यह असुक सुंदरी वाली जगा फिर समझ लीजिए जैसे यह शिवलिंग यह गोल जलाधारी यहां से पानी नीचे गरता है बीच में असुक सुंदरी का स्थान होता है तो यह जो दुर्वा हम चड़ाएंगे तो इसका डंडीमोंत शिवलिंग के पर चड़ाएंगे तो यह शिवलिंग पर तंडी की जो पहले दुर्बा चड़ाएंगे उसके बाद में देवादीदे महादेव को एक लोटा जल जो तुम घर से लेकर गए हो वो समर्पित करो तीन महीना लगातार अपनी पढ़ाई की महनत करो अपने इंटर्व्यू की महनत करो और खूब अच्छा पढ़कर साथ में एक लोटा जलोड दुर्बा शिवजी को भले दस दुर्बा की जगा केवन एक दुर्बा चड़ाओ चड़ाकर जल चड़ाना तीन महीने तक लगातार बाबा से प्राथोना करना विश्वास पैदा है अगला पत्र तुमारा व्यास पीपर होगा नोपित निश्रीत आप करो महनत कर्म करने में पीछे मतटना पढ़ने में पीछे मतटना विद्याद्यान करने में पीछे मतटना अच्छी एजूकेशन पाने में पीछे मतटना पहले मेहनत अपनी करो पूर्ब में जो इंटर्व्यू दिया है उसमें जितनी कमी रिए अगली कमी को पूर्ण करने के लिए अच्छी मेहनद करो खोब खोब अच्छे सभी जया जा और फिर बाबा पर समर्पित होकर बाबा पर विशास करकर जाना और रोसा पूरा करकर जाना इंटर्वी देते समय अपना फील पावर मचूत होना चाहिए कि मेरे साथ मेरा काल अधीपती महाकाल है अब अधिकल करमान। हम दुकान खोलते हैं कि कपड़े की दुकान खोल रहे हैं कि दुकान खोल रहे हैं कि दुकान खोल रहे हैं पान की दुकान खोल रहे हम दुकान खोलते हैं पर दुकान खोलने से पहले तुमारे दो मन हो जाते हैं चलेगी की नी चलेगी खोल तो लूँग चलेगी कि नहीं चलेगी, जिस दिन तुम दुकान खोलो, एक महीने पहले, दो महीने पहले, तीन महीने पहले, बाबा को दुर्वा चड़ा कर, एक लोटा जल चड़ा कर, नियम बना कर जाना, तीन महीने बाद में दुकान खोल रही हूं, दो महीने बाद में दुकान खोल र नहीं है जेतना माल खरिद से लाएंगी उतना पेज कर बताऊंगी क्योंकि मेरे साथ काल अधी पति महाकाल है तो चले विश्वास दड़ी करो भरोसा पक्का करो जिस दिन तुम्हेरा विश्वास दड़ी हो गया वुदिन तुम भी जै वुदिन तुम आनंदता में इंजीनिरिंग की पढ़ाई बहुत कठीन हैं डॉक्तर की पढ़ाई बहुत कठीन हैं साथ वाले एसे मत ढूंड़ना जो तुमारा विल पावर कमजोर कर दें यह वाली फेक्त्री खोलेंगे तो हो सकता है नुच्सान हो जाए इसलिए यह फेक्त्री खुलने का मन्नी और अचलिया कि अपने छेत्र में नहीं है मेहनात करूंगा चार्चान लगाऊंगा कहीं पर भी जाऊंगा पर जीत कर बताऊंगा तो वो फेक्त्री भी भग दोड़ेगी निशित्ता है आपका विल पावर कमजोर नहीं होना चाहिए आप कैसे कमजोर हो जाओं संकर भगवान रिकां का भगत कभी कमजोर नहीं पड़ता शीव का भगत्र कभी कमजोर नहीं पड़ता संटान और जिसके घर में 20 साल संका नीं Bene शीनल've 17 साल तीस संतान नहीं होई और अखरल ने कर दिया था अफलाथ नहीं होगे चाहते तो वील पावर मजबूत हो जाता कम जोर हो गया विचार कर लिया संतान नहीं होगी सब दुर्दिखाया संतान नहीं होगी आध्री में तुमने विश्वास पक्का कर लिया कि टीवी पर कथा सुनी शू पुराण में कहा होगा जब उसको भगवान ने 17 साल में संतान दी है तो मुझे तो चार साल साधी के हुए हैं पास साल हुए हैं मेरा बाबा मेरी जोली भरेगा बील पावर मजबूत हुआ और बाबा ने उलाद दे तुम विश्वास पक्का करो धड़ी बनाओ अपने विश्वास को धड़ी बनाओ जिस दिन तुम्हारा विश्वास धड़ी हो गया उस दिन या एक जम के बोलो क्या यह दुरुबा एक दुरुबा सबसे पहली दुरुबा सबसे पहली दुरुबा गणेश जी को और सबसे पहली दुरुबा संकर जी को किसने समर्पित करी तो कौन का भी इलपावर कमजोर हो गया था कौन का भी इलपावर कमजोर हो गया था और अपने को कमज्योर शमंदे लगा था कौन था जिसके अपास सब कुछ था और उसके बाद इसका मन उदास हो गया था वो था कुबेर धनपती कुबेर जिसके पास में सक्ता की कमी नहीं थी बेबहु की कमी नहीं थी धन की कमी नहीं थी संपदा की कमी नहीं थी वो कुबेर जो एक जगा बेड़ जा तो लोगों का कुबेर का भंडार भर दे तो कुबेर का घजाना कम हुआ भंडारा कम हुआ अनुंत में उसकी आख से जवासु बहा तब कुवेर एक दुर्वा लेकर महादेव के पास पहुचा और महादेव ने एक दुर्वा देकर रिद्धी सिद्धी के हाथ गणिजी के पास पहुचाया कुवेर से कहा तु अपनी मेहनत कर तुने दुर्वा दी है यह एक दुर्बा में वो बन होता है